darakaraka ग्रह किस कुंडली में अधिक प्रभाव डालता है, राशि या नवमांश? ज्योतिष के प्रति उत्साही लोगों का फिर से स्वागत है। आज हम एक दिलचस्प विषय पर चर्चा कर रहे हैं, darakaraka ग्रह किस कुंडली में अधिक प्रभाव डालता है, राशि या नवमांश? darakaraka आपकी जन्म कुंडली में सबसे कम डिग्री वाला ग्रह आपके जीवन साथी और रिश्तों को दर्शाता है। राशि D1 और नवमांश D9 दोनों chart महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते हैं, लेकिन वे अलग अलग उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं। राशि chart आपकी मुख्य जन्म कुंडली है, जो आपके सामान्य व्यक्तित्व, जीवन की घटनाओं और समग्र भाग्य को प्रकट करती है। यह आपके रिश्तों और संभावित जीवन साथी के बारे में एक प्रारंभिक झलक देता है। ये दर्शाता है कि आपके जीवन में रिश्तों के विषय कैसे काम करते हैं। हालांकि नवमांश chart विशेष रूप से आपके रिश्तों और विवाह के बारीक विवरणों पर केंद्रित है। यह आपके जीवनसाथी की विशेषताओं, आपके विवाहित जीवन की गुणवत्ता और रिश्तों के माध्यम से आपके द्वारा अनुभव की जाने वाली आध्यात्मिक वृद्धि पर एक गहरी, अधिक सूक्ष्म नज़र प्रदान करता है। इसलिए जबकि राशि chart मंच तैयार करता है, नवमांश chart darakaraka के प्रभाव के बारे में हमारी समझ को परिष्कृत और गहरा करता है। एक व्यापक विश्लेषण के लिए दोनों chart आवश्यक हैं, लेकिन विवाह और आपके जीवन साथी के बारे में सबसे विस्तृत जानकारी के लिए नवमांश chart महत्वपूर्ण है। आज के लिए बस इतना ही। कृपया अधिक ज्योतिष जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।